रविंद्रनाथ टैगोर, जिन्हें उन्नीस सौ तेरह में नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर मिला, उसके ठीक चालीस साल बाद यानी कि नाइनटीन फिफ्टी थ्री में विंस्टन चर्चिल को नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर मिला। और तीसरे थे mohandaskaramchandgandhi, जिनको पांच बार नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट तो जरूर किया गया, लेकिन एक बार भी उनको वो अवार्ड नहीं मिला। ये तीनों कॉन्टेम्प्ररीज थे, एक ही जमाने के थे, लेकिन जहां रविंद्रनाथ टैगोर ने gandhi जी को महात्मा का टाइटल दिया, वहीं पे विंस्टन चर्चिल ने gandhi जी को फैनेटिक, मेलिग्नेंट और हाफ नेकेड फकीर कहा। दोनों के ओपिनियंस gandhi जी के लिए कंप्लीटली ऑपोजिट थे और वही आज की यानी कि दो हज़ार बीस की भी रियलिटी है। आज है सेकेंड अक्टूबर दो हज़ार बीस, gandhi जी का वन फिफ्टी फर्स्ट बर्थडे, और आज भी पूरा वर्ल्ड दो अलग-अलग ओपिनियंस में डिवाइडेड है। एक ओपिनियन के लोग मानते हैं कि उनकी फिलोसॉफी, उनकी आइडियोलॉजी और उनकी एक्शंस हाईली अप्रिशिएबल है और उनको काफी रिस्पेक्ट करते हैं, और दूसरे ओपिनियन के लोग उनको ओवररेटेड, हिपोक्रेट मानते हैं और उनकी हर फिलोसॉफी, हर एक्शन को कंप्लीटली रिजेक्ट करते हैं। आप इसमें से कोई भी ओपिनियन को बिलोंग कर सकते हैं, लेकिन हम सब एक चीज के लिए तो जरूर अग्री कर सकते हैं कि वो उनके समय के सबसे बड़े इन्फ्लुएंसर थे। ना ही सिर्फ उनकी लाइफ टाइम में, लेकिन आज भी उनका इन्फ्लुएंस उतना ही है। जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये है कि उनको भले पांच बार नॉमिनेट करने के बावजूद भी एक भी बार नोबेल पीस प्राइज नहीं मिला, लेकिन उनकी आइडियोलॉजी फॉलो करके, उनको आइडियल मान के पांच लोग ऐसे हैं, पांच ऐसे लीडर्स हैं जिनको अब तक नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है। वो कौन से लोग हैं, इनका नाम मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कि ऐसी क्या बात थी जिन्होंने gandhi जी का इतना बड़ा इन्फ्लुएंस क्रिएट किया जो आज भी रेलेवेंट है। ऐसी कौन सी बातें थी जिन्होंने gandhi जी को one of the biggest influencers of the world ever बनाया। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसी इंटरेस्टिंग चीजें जो हम भी हमारी लाइफ में डेफिनेटली इंप्लीमेंट कर सकते हैं। जब हम gandhi जी के बारे में स्टडी करते हैं तो एक बात साफ उभर के आती है कि he was a people's person and he was a global person. उनकी थिंकिंग, उनकी फिलोसॉफी बहुत ही ग्लोबल लेवल की थी, लेकिन उनकी एक्शन में वो हमेशा लोकल लेवल पे कनेक्ट होना पसंद करते थे। चाहे वो साउथ अफ्रीका में जब उन्होंने अपनी शुरुआत की वो वो फेज़ हो, या फिर वो जब मरे तब तक के फेज़ में, उन्होंने हमेशा ये इंश्योर किया कि वो लोकल से ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्ट हो और उनके पल्स को समझ पाए, वो फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ले सके। साउथ अफ्रीका में भी जब उन्होंने सत्याग्रह किया, वो वहाँ के लोकल इंडियंस के साथ कांस्टेंट टच में रहते थे, और जब जैसे ही वो इंडिया में आए और गोपाल कृष्ण गोखले के कहने पे उन्होंने पूरे इंडिया को ट्रैवल किया, सिटीज़ में, गाँवों में, हर जगह पे।
वो दिन के सौ से दो सौ लोगों के साथ वन टू वन इंटरैक्शन करते थे, फेस टू फेस इंटरैक्शन करते थे, जहां से उनको पता चलता था कि लोग कौन से इश्यूज फेस कर रहे हैं, लोगों को कौन से सोल्यूशंस चाहिए और जनरल पब्लिक का मूड क्या है। और उसी के हिसाब से वो अपनी कैंपेन्स, अपने सत्याग्रह, अपने मूवमेंट्स को प्लान करते थे और उन मूवमेंट्स को देखते ही देखते करोड़ों लोगों का सपोर्ट मिल गया। चाहे वो नॉन वायलेंस मूवमेंट हो, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट हो, दांडी मार्च हो या फिर क्विट इंडिया मूवमेंट हो। एक इंडिपेंडेंट रिसर्च ये भी कहता है कि नाइनटीन थर्टीन से लेकर नाइनटीन फोर्टी एट तक gandhi ने सेवेंटी नाइन थाउजेंड किलोमीटर का ट्रैवलिंग सिर्फ वॉकिंग से किया। That was his passion towards meeting people, towards connecting with people. Nineteen forty six और नाइनटीन फोर्टी सेवन के बीच में जब वो दिल्ली में रहे, दिल्ली में उनका जब स्टे था, दो सौ चौदह दिन तक वो वाल्मीकि बस्ती में रहे, which was a slum area, और वहां के लोकल्स के साथ रहे। वो डील कर रहे थे, निगोशिएट कर रहे थे लॉर्ड माउंटबेटन, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मोहम्मद अली जिन्ना जैसे ग्लोबल लीडर्स के साथ, लेकिन वो रहते थे लोकल्स के साथ। और वो दो सौ चौदह दिन में उन्होंने वहाँ के बच्चों को इंग्लिश और हिंदी सिखाना भी शुरू किया, वहाँ पे क्लीनलीनेस पे भी काम किया। So this was his work, this was his connect with local, जिसकी वजह से करोड़ों लोग उनके एक कहने पर जान देने के लिए भी तैयार हो जाते थे। तो आज जो हम कहते हैं कि कोलैबोरेशन कितना इंपॉर्टेंट है, he was the master of this art of collaborating with people, collaborating with right kind of people and spreading his influence even to the zones where he has never visited before. जिसका क्लासिक एग्जाम्पल है नाइनटीन थर्टी की दांडी मार्च को जो वर्ल्ड अटेंशन मिला। उन्होंने जब दांडी मार्च शुरू की और जब कंप्लीट की, तब वो कॉन्स्टेंटली टच में थे इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का जो न्यूयॉर्क के डायरेक्टर थे उनके साथ। उनके कहने पर उन्होंने न्यूयॉर्क और अमेरिका के अलग अलग न्यूज़पेपर्स में दांडी मार्च को हाईली पब्लिसाइज किया। इवन न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी उसको हाईली पब्लिसाइज किया। और दांडी मार्च के बाद जो धरासना सत्याग्रह हुआ उसको तो वर्ल्ड ओवर के तेरह सौ पचास अलग अलग न्यूज़पेपर्स ने पब्लिसाइज किया, जहां से इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को एक ग्लोबल फेस मिला। इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की हर जगह पे चर्चा हुई और इनडायरेक्टली ब्रिटेन पे प्रेशर भी क्रिएट हुआ। और जब वो नाइनटीन थर्टी वन में सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए जब इंग्लैंड पहुंचे तो वहां के लोकल ब्रिटेन्स ने उनको हीरो का welcome दिया। उनको एक होटल में स्टे मिला तो ऑफिशियली, लेकिन उन्होंने चूज किया एक कम्युनिटी सेंटर के हॉल में रहने के लिए। उनको हजारों लोग मिलना है। इवन वहाँ के मेयर ने भी उनको welcome किया और वहाँ के गवर्नमेंट को ये डर था कि अगर ज़्यादा क्राउड्स उन्होंने अट्रैक्ट किया तो उनकी ही पब्लिक उनके अगेंस्ट ना हो जाए। Such was his influence even without meeting those people face to face. Apart from this, उन्होंने चार न्यूज़पेपर पब्लिश किए जिसमें भी उन्होंने अपने सारे मैसेजेस लोगों तक पहुंचाए। उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी जिसमें से सबसे पॉपुलर रही उनकी autobiography my experiments with truth, और उसके उसके अलावा भी कई सारी बुक्स उन्होंने लिखी थी। और not only that, उनकी जो इवनिंग प्रेयर्स होती थी उसको भी उन्होंने यूटिलाइज किया to pass on his message and his communication to the people of India. भले वो मीटिंग्स में, वो प्रेयर्स में सौ, दो सौ या मैक्सिमम पाँच सौ लोग आते थे, लेकिन वो जो मैसेज वहाँ पे पास करते थे वो all over the India spread हो जाता था। That was his influence. और उन्होंने इसी तरह से काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ दिए, रेडियोज़ में भी उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए। The point is कि उनके ज़माने में जो भी टेक्नोलॉजी अवेलेबल थी कि जिससे वो कम्युनिकेट कर सकते थे, चाहे वो वन टू वन कनेक्शन हो, चाहे न्यूज़पेपर्स हो, या चाहे और भी कोई वेज हो कम्युनिकेशन के, वो हर वेज उन्होंने एक्सप्लोर किए। तब ना इंटरनेट था, ना टेलीविज़न था, ना कोई पी आर मशीनरी थी, उसके बावजूद भी उन्होंने अपने मैसेज को ऑलमोस्ट वर्ल्ड की हर जगह पे पहुंचा दिए। That was his influence, that was his power, and that's the reason why he became one of the biggest influencers of the world ever. और अब हम जानते हैं वो पांच लोग जिन्होंने gandhi जी की आइडियोलॉजी को फॉलो किया, उनसे इन्फ्लुएंस हुए और उनको नोबेल पीस प्राइज मिले। वो है Nelson Mandela, Martin Luther King Junior, Dalai Lama the fourteenth, Aung San Suu Kyi and last but not the least Barack Obama. So आज ट्वेंटी ट्वेंटी में हम सब इन्फ्लुएंसर्स बनना चाहते हैं तो gandhi जी से हम ये चीज़ तो ज़रूर से सीख सकते हैं कि let's become glocal. Globally भी कनेक्ट करते हैं, लोकली भी कनेक्ट करते हैं और लोगों के लिए रियल मायने में अवेलेबल रहते हैं और जितने भी सोर्सेज हैं उन सब को यूटिलाइज करके रियल वे में लोगों से कनेक्ट करते हैं और अपना इन्फ्लुएंस क्रिएट करते हैं और हम भी ग्लोबल इन्फ्लुएंसर्स बनते हैं।